नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में मैं आपको खुद खुद पक्षी के बारे में बताने जा रहा हूँ हुद हुद एक ऐसा चमतकारी तांत्रिक पक्षी है जिसके बारे में अनेकों रहसे हैं जो मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा साथ ही साथ मैं आपको इस हुद हुद पक्षी के द्वारा अद्रस होने की सक्ति के बारे में बताऊंगा तथा वसीकर्ण सक्ती के बारे में बताऊंगा साथ ही साथ दोस्तों इस रहस्मई पक्षी से जुड़े अनेकों रहस्मई के बारे में आपके समक्ष तत्थों को भी रखूंगा और इस से जुड़ी अद्भुत जानकारी दूँगा अगर आप लोग भी चाते हैं कि मैं इस रहस्मई खुद खुद पक्षी के बारे में आपको चमतकारी तिलिस्मी जानकारी दूँग तो इस बीडियो को पूरा और आखरी तक देखिएगा मित्रों हमारे संसार में अनेकों प्रकार के जुजनतू का निवास है किन्तू दोस्तों हर एक जीऊ के पास अनोखी सक्ति होती है जिसके बल पर वह पक्षी अपना जीवन यापन करता है मित्रों मैं आपको अपनी इस बीडियो में इस पक्षी के द्वारा अधरस होने की सक्ति बताऊंगा साथी साथ इस उधुद पक्षी के द्वारा वसी कर्ण करने की सक्ति के बारे में बताऊंगा तथा इससे जुड़े रहसों के बारे में भी बताऊंगा लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिये और घंती को भी सही पिरकार से दबा लीजिये तथा हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिये सही पिरकार से ताकि हमें भी होसला मिले आपकी वीडियो लाइक करने से दोस्तों बहुत दिनों से मैं अपने चैनल पर वीड की कमी होती है काम बहुत होता है इसलिए दोस्तों मैं रहसे मैं जानकारी खोजता रहता हूं और जो रहसे मैं जानकारी पसंद आती है उसी के बारे में खोज जांच परताल करके मैं आपकी समझ लाता हूं तो दोस्तों आप सभी से अन्रोध है अगर आप आद्भूत जानका आ चाहते हैं तो अमावस के दिन सुवह 4 बजी आपको इस पक्षी से साथ पंख करने बांद करने हैं और इन पंख को प्राप्त करने के पश्चाट आपको क्या करना है कि आप इन पंख को मित्रों तो इक काले कपड़े में बांद करके ठीक है और यह सारी इस सारी चीज़े आमावस में ही करनी है और फिर इसके बाद दोस्तों आपको इसको जो है साम के टाम जला लेना है जलाने के बाद दोस्तों जलाने के बाद मित्रो इसमें आपको थोड़ा सा जिहां दोस्तों इसमें थोड़ा सा आपको जो है गेंदे का रस मिला करके इसका तिलक लगाना मात्र से आप गयब हो जाएंगे और इसको आप वसी करण के रूप में प्रियोग कैसे करते हैं वह भी मैं बता देता हूं इस खुद हुद पक्षी के द्वारा दोस्तों वसी करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि दोस्तों आपको इस पक् जो है जो है जो ffeसे को जो जो हो और अपर दोस्तों बारों कि खुद हैंगे ऑपना चौंच और जोम्ता करना के दे कहां वह जाती है और इसिए बितत आ कृसिता फिरफिर डुपहर में और यह जैसे आपने रहे बहभेजे मिठी में आधा फेजहतुट मार। और आपको फिर दोस्तों और एक बजे से पहले पहले यानि कि बारा वजे से एक बजे की बीच में इस मिट्टी को किसी के सर में डालना है डालने मातर से वह वक्ती वह सिभूत हो जाएगा दोस्तों इस पक्षी से जुड़ी अन्यकों रहस्यमई जानकारियां हैं तो दोस्त को इस हुद० पक्षी के बारे में और भी रहस्यमई चमतकारी जानकारी दूँगा बीटियो पार्ट्व का ज़रूर इनतजार करिएगा और बहुत जल्द आने वाली है तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि में हुदुद पक्षी के बारे में और जानकारी दूँ क्योंकि दोस्तों मैं अगला पाठ लेकर आने वाला हूँ हुदूर्द पक्षी से जुड़े आने को रहसों के बारे में इस से जुड़ी जो भी तत्थे हैं जो भी माननेता हैं जो भी रहसों में चमतकारी सक्तियों की जानकारी है वो सारी ज़ानकारी में दूँगा आपने वीडियो पार्ट तु में या यानी वीडियो भाग दो में आपको पूरी ज़ानकारी दूँगा तो दोस्तों आप सबीशन रोध है कि भाग दो का इंतजार करें यह भाग हमारा पहला है धन्यवाद झाल झाल